हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Microsoft Office Picture Manager कैसे डाउनलोड और इंस्टाल करते हैं आपको अगर पूरी जान करी चाहिए तो ये मेरा वीडियो आप आखरी तक देखिए क्योंकि आपने अगर MS Office का 2013 वर्जन इंस्टाल किया है तो उसमें Microsoft Office Picture Manager ये option आपको मिलेगा नहीं इसलिए आपको ये आप अप्शनली इंस्टाल करना पड़ता है और आई थिंग ये पिक्चर मैनेजर आपके लिए बहुत ही उपयोगी सॉप्ट्वेर है तूल है इसलिए आप आप जिस्ट कीप वाचिंग मैं वीडियो के स्टार्ट करते हैं हम आभी इसके लिए आपको पहले मैंने डिस्क कंप्टर का ऑपरेटिंग स्टम थर्टी टू बेट है तो इस उपर के उपर वाले लिंक का यूज कीजिए अगर आपका कंप्टर सिक्स्टी फॉर बीट का है तो आप यह नीचे वाली लिंक इसे कॉफी करके अपने गूगल क्रूम ब्राउजर में पेस्ट कीजिए और अपने कीबोड से इंटर कीप्रेस कीजिए इंटर कीप्रेस करने के बाद आप डिरेक्टली माइक्रोट अपिस के अपिसियल वेबसाइट पर जाएंगे देखिए यह माइक्रोट अपिसका ओफिसियल वेबसाइट है और आप यहां से बहुत आसानी से माइक्रोट शेयर पॉइंट डिजाइनर टोथाउजन टेन 64 बिट वर्चन वो आपको दिखाई दे रहा होगा यह इसके नीचे डाउनलोड का की दिया है आप इस पे क्लिक कीजिए डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आपको आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा इस प्रोसीजर भी आपको बताऊंगा चली देखते यहाँ पे आपको शेयर पॉइंट डिजाइनर यह माइक्रोसोट ऑफिस पिक्चर मैनेजर का सेटफ है आप इससे डबल क्लिक करके अपने कंपूटर पे इंस्टॉल कर लिजिए इंस्टॉरेशन के बाद आपको क्या करना है आपको दिखाता हूँ देखिए यह सेटर पर इसके मैं डबल क्लिक की और एक्स्ट्रेटिंग हो रहा है अभी इसके जो फाइल से और एक्स्ट्रेक्ट हो रही है स्ट्रेक्ट हो रहा है झाल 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 झाल